क्योंकि पाकस्तान के बहुत खलाफ जाता है अगर तो वो इंग्वाल है तो फिर तो बहुत गलत है नहीं तरह हकीकत आप जब इतना अर्सा आप इस तरह के सिस्टम में हो आपकी रिप्यूट इस तरह की बन चुकी हो उस पर फिर जहर है पर आप सोचों को तो ताले नहीं ल करना चाहरा है और नहीं हम उनके साथ खुद बैठके को मसला हल कर सकते हैं किसी के बात होंगे किसी के बेटे होंगे और गलत हुए जो कुछ हुआ जाती हुए इसकी वज़ा से पाकिसान को एक हैवी प्राइस अगले 5-10 साल में पे करनी पड़ सकती है अपने ही लोग हमें करते हैं कि हम देशितगर्द हैं तो आप देखें जो हमारे हुकमरान हमारे पे अल्दाम यानिका यह इस चीज को एडमिट करते हैं सारी उमर का श्कूल लेकर फिरते रही हैं कि पाकिस्तान की सुरतहाल में और गाना और स्रिलंका की सुरतहाल में अब सिमिलारिटीज क्या और मैं समझता हूं कि उनको अच्छे तरीके से बताना चाहिए। पहुँच कर बम स्कुर्ड और फॉरंसिंग टीप ने स्थबूत जटाई। पुच आतंकी हमले की जिम्मेदारी पी ए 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 जम्मू कश्मीर में एक्टिव आतंकी संगठन है। पाकिस्तान के आतंकी संगठन जैशे महम्मद से जुड़ा हुआ है। इ इस हमले के बाद पाकिस्तान में एक तरह का खौफ देखा जा सकता है। पाकिस्तान अपनी आतंकी कारवाईयों से बाज नी आ रहा और इसी के चलते उसे दैश्चतगर्द मुल्क का नाम दिया जाता है। सारी ने भी कहा है कि वो जाएंगे से यो की मीटिंग के लिए और उसके बाद ये हादसा होता है और पांच लोग अपनी जान से गए फौजी या इंडियन फौजी जो हैं वो शहीड हुए हैं क्या कहेंगे सर अभी क्या चल रहा है। देखें आर्जू सबसे पहले तो मैं कंडम करना चाहूंगा जिसने भी यह किया है खल्ट किया है क्यूंकि जो वो फोजी शहीद हुए हैं वो किसी के बचे थे खाई और बिलखसूस इस पूरे रिजट को लिस्टेबलाइस करने कि कोशिट है गल्ट हुए बहुत गल्ट किया हैं बिल्खसूस जिस वक शेंगाई कांफरेंस हो रही थी वहां पर उसमें बलावल भुटों सा भी जा रहे थे मैं तो इस पर बड़ा होफुल था कि शायद यह कोई आइस मैल्ट हो और हालात बेदरी की तरफ जाए लेकिन यह फिर मैं इसका यह इस रीजन के अंदर यही तो ब की डैफ्थ पर जाएं इंटेलिजेंस शेरिंग करें क्योंकि यह पाकिस्तान के बहुत खलाब जाता है अगर तो वह इन्वाल है तो फिर तो बहुत खलत है और मेरे ख्याल में इस नहीं होंगे वो क्योंकि इस वक्त हालात जो हैं उनका टोटल फोकस पाकिस्तान के इंटर और इंटेलिजेंस शेरिंग करें एक दूसरे के साथ इस चीज़ को देखें कौन है उन लोगों को पकड़ें जिन्हों ने यह किया इतना वलतिक स्टैप रूट है अभी उनका विजट कैंसल नहीं हुआ है अभी बिलाद भुट्टो दरदारी का विजट कैंसल नहीं इस तरह के सिस्टम में हो आपकी रिप्यूट इस तरह की बन चुकी हो उस पर फिर जहर है आप सोचों को तो ताले नहीं लगाया जा सकते जब भी इस तरह का वाक्या होता है फिर सोचे दूसरी साइड पर जाती ही लेकिन घलत हुआ बहुत घलत हुआ है और दूसरे के और इस मौके पर खास कर जब वहां पर एद थी आज आगरी रोजा था और इस मौके पर मेरा मकसिस्त्रा का काम करना ना सिरफ इनसानियत के खलाफ है बलके गहर इसलामी है मैं किसी को भी मानना मैं समझता हूं किसी की भी जान लेना गहर इसलामी है इसलाम इन चीज़ों की इजाद नहीं देता घल्ट हुए जो कुछ हुए मैं समझता हूँ इसको मैं किंडम करना चाहूँगा अफसूस है मुझे के हुआ है मैं तो आर्जू अगर मुझसे पूछे मैं बिल्कुल ही किसी मैं तो जानवर तक किसी को मारने के हाक में नहीं हूँ यह तो फिर लोग थे मैं जिस तरह मैंने आपको हर्ज किया किसी के बात होंगे किसी के बेटे होंगे और घल्त हुए जो कुछ हुए जाती हुए यह मैं इसको बड़े भर्पूल तरीके से इसकी मुझमत करना चाहूँगा और खासकर यह कहूँगा कि इसको फॉर्म किसी पर ब्लेम नहीं करना चाहिए और दौा करनी चाहिए कि मरने वालों के लिए और खासकर उनकी फैमिली इसके लिए दौा करने चाहिए कि अल्ला ताला भगवान वाहिद गुरू उनको सबर गल्त हुए जो कुछ लेकिन जर्दारी के जैसा ही फॉर्ण आफिस की तरफ से बताये गया कि वह जा र है कि यह कई ऐसी कुवते मौजूद होंगी आरजू जो यह नहीं चाहती कि दोनों मौमालिक जो है ग्रीब हैं यह बड़े अरसे बात हो रहा था अलाके यह बलावल भुटो साब का जाना बड़ा एक मेरे खाल में पॉजिटिव एक चीज थी मैं तो बड़ा इस चीज पर पुरुमीद था कि बड़ा अच्छा स्टेप लिया जाना लेकिन मेरे खाल में कुछ ऐसे पाइटियां ऐसी मौजूद हैं जो नहीं चाहते कि दोनों मौमालिक जो हैं उनके दिरम्यान को अच्छे रवाबत हो यह बिल्कुल आपका इशारा ठीक है आर्जू इस तरफ ले पाकस्तान के नैशनल इंटरस्ट में है भारत के साथ रिलेशनशिप बेतर हो और भारत के लिए जो के इस रीजन के उबरती भी ताकत है उसके लिए जरूरी है कि रीजन रीजनल रोल अदा करें पाकिस्तान की सुरतहाल में और गाना और स्री लंका की सुरतहाल में अब सि स्रीलंका और घाना से इस तरह इसे थी कि वहां पर भी politics की वजा से जो वो नेसेसरी steps economy को ले जाने को stability की तरफ ले जाने के लिए चाहिए थे वो उन्होंने भी बहुत डिले से एक ये